हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल शिवन्या किचन में। कई बार अक्सर घरों में चावल बच जाती है तो बची हुई चावल से आज बहुत ही टेस्टी रेसिपी बनाएँगे हम। ज़्यादा कुछ भी नहीं लगता है दोस्तों, बहुत ही आसान है, सिर्फ दो चीज़ों से बनाएँ। दोस्तों, यहाँ मैंने एक कटोरी बची हुई चावल लिया है।
चावल या भात खाई।
मैंने यहाँ एक प्याज को कट कर लिया है छोटे छोटे स्लाइसेस में। यहाँ मैंने दो हरी मिर्च को कट कर ली है। कढ़ाई को मैंने गैस पर रख दिया है, गैस को ऑन कर दिया है। मैं इसमें तेल डाल रही हूँ। गैस को हाई फ्लेम पर रखेंगे। अब इसमें मैं मिर्च डाल रही हूँ और प्याज भी डाल रही हूँ, दोनों मिला के अच्छे से भून लेंगे। यहाँ मैं आधा चम्मच हल्दी डाल रही हूँ, आधा चम्मच नमक डाल रही हूँ, दोनों मिला के अच्छे से भून लेंगे। मेरा प्याज और मिर्च भुना चुका तो मैं इसमें बची हुई चावल को डाल के भूनूँगी। हम लोग अच्छे से इसको भून लेंगे। हम लोग अच्छे से इसको भून लेंगे। खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है दोस्तों भुना हुआ चावल। अगर आपके घर में चावल बच गई हो तो इस तरह से भून के आप खा सकते हैं। हाई फ्लेम पर टोटल चार मिनट भूनेंगे। तो देखिए चार मिनट हो चुका, मेरा चावल भुना चुका है। तो मैं अब सर्व करती हूँ। तो कैसी लगी ये रेसिपी कमेंट करके ज़रूर बताएँ। वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें।